Hello students, welcome to UTKARSH CLASSES। तो एनटीए की तरफ से फाइनल अपडेट आ चुकी है, प्रोविजनल आंसर की तथा आपकी OMR sheet release हो चुकी है एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पे exam dot N T A dot nic dot in। तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके लॉग इन करके आंसर की तथा अपनी OMR sheet को देख सकते हैं जो आपने एग्जाम देते हुए भरी होंगी। इसके अलावा आपकी scanned image of OMR sheet आपकी ईमेल आईडी पे भी सेंड की गई है एनटीए द्वारा। वो ईमेल आईडी जो आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरते हुए दी होगी, तो वहां पर जाके भी आप अपनी ईमेल आईडी को ओपन करके भी अपनी स्कैंड OMR sheet देख सकते हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ा अपडेट और दिया है एनटीए ने कि आप जो प्रोविजनल आंसर की आपके एनटीए ने प्रोवाइड की है, अगर आपको लगता है कि इस क्वेश्चन का आंसर बी होना चाहिए और एनटीए की आंसर की में इसका आंसर ए दे रखा है, तो आप उस आंसर को चैलेंज भी कर सकते हैं। और हर एक क्वेश्चन को चैलेंज करने में आपको जो फीस सबमिट करनी होगी that is two hundred rupees. और इसकी जो लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट में है, मतलब कि कल। और एक और चीज, अगर आपको लगता है कि OMR sheet में मैंने जो क्वेश्चन नंबर, मान लीजिए फॉर एग्जांपल कि क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर जो है वो ए फिलअप किया था, लेकिन मेरे को OMR sheet में बी दिखा रहा है, अगर आपको अपनी OMR sheet में गड़बड़ी लगती है तो आप उसको भी चैलेंज कर सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके, लेकिन जो फी लगेगी वो टू हंड्रेड रुपीज लगेगी हर एक क्वेश्चन के लिए, आंसर की के लिए अलग एंड OMR sheet के लिए अलग। तो ये सब चीजें आप ध्यान रखना। बाकी आप तुरंत जाके अभी अपनी OMR sheet को चेक कीजिए अपनी ईमेल आईडी पे और तथा ऑफिशियल वेबसाइट पे भी विजिट करो। और हो सकता है कि इनिशियल टाइम तक ऑफिशियल वेबसाइट ओपन ना हो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया था, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स उस वेबसाइट पर रीच कर रहे होंगे, तो हो सकता है कि इनिशियली आपसे वेबसाइट ओपन ना हो, तो उसके लिए भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और अपने आंसर, अपने आंसर्स को चेक कीजिए, स्कोर को चेक कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स बने। और नेक्स्ट वीडियो जल्दी आएगी आपको ये बताने के लिए कि कितने मार्क्स पे आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।